आज मैं आपको बताओंगी आलो वाले चावल पनाने का तरीका उसमें ने एक बड़े साइस की अनियन प्यास कटिंग कर ली है मैंने इस साइस में कटिंग किया है दो बड़े साइस के टमाटर और मैंने इसमें टैन ग्रीन चिरीज यूज की है आप जितना चाहें यूज कर सकते हैं हाफ टेबल स्पून रेड चिली पाउडर फुल टेबल स्पून सॉल्ट और वान टेबल स्पून इसमें गरम मसाला एट किया है और यह चार कुटोरी चावल है इन्हें मैंने बिग होके रख दिया है तकरीबं 15 मिंट हो गया है इसमें मैंने तीन चमच बड़े कुकिंग को गरम हो चुक हैं ऑपमें फ्रिमिश अप्में तो आपी प्यास डाल लोगी थोड़ा प्यास ब्राउन हो गया है अब मैंसे थोड़ा सा पानी एट करोंगी अर इसको आप मैंसें यह सारे प्रमाटर अर टालों भड़ानु अर इसके साथ ही यहा अलो बरी कटे वे लोगर अब मैं इसमें पानी डाल दोगी चावल थी उसमें साथ कटोरी पानी डालेगा अब इसके अंदर पानी एड़ किया है आप इसका नमक टेस्ट कर सकते हैं अगर और जरूरत हो तो इसके अंदर आप डाल सकते हैं जब तक चावलों का पानी बोलता है हम चटनी का समान त्यार करते हैं एक ट्माटर एक प्यास कटी हुई हरा धनिया इसके मैंने पत्ते अलग कर लिए हैं हाफ टीस्पून सॉल्ट नमक और फुल टीस्पून राट चिली पावडर और इसमें दो ग्रीन चिली भी आज तेज़ती इसके नीचे पानी बोलोना शुरू हो गया अब हम इसके अंदर चावल डालेंगे जो हमने पहले निखो के रखे हैं वेसे पांच मिनिट के बाद यह अब डम लगाने के लिए त्यार हो गया है अब धकन पर रुमाल लगा दिया मैंने और इसको अब धक के मैं दम पर रख दूंगी हलकी आज पर 20 मिन के बाद मैंने चुला बंद कर दिया है और इसका दम हम खोल लेंगे मज़ेदार आलो वाले चावल की रेसिपी बनके त्यार हो चुकी है और यह साथ मैंने चटनी बनाई है आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भोलें और मुझे कमेंट्स करके बताएं कि आपको मेरी रे